C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप प्रस्तुत है ये श्रिंखला कविता मंजरी मित्रो, कविता मंजरी कारेक्रम में आपका स्वागत है कारेक्रम की इस श्रिंखला में आज हम आपके लिए प्रस्तुत कर रहे हैं हिंदी साहित्य की सुप्रसिद कवित्री सुभद्रा कुमारी चवहान की ये कविता जासी की रानी मित्रो, इस कविता के माध्यम से सुप्रसिद वीरांगना रानी लक्ष्मी बाई की जीवन गाथा प्रस्तुत की गई है तो आईए मित्रो, आप सुनते हैं इस कविता की संगीत में प्रस्तुती सिंघासन हिल उठे राजवन शोने ब्रिकुटी तानी थी पूडे भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी घुमी हुई आजादी की की मत सबने पहचानी थी दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमक उठी सन सत्तावन में वो तलवार पुरानी थी गुंदेले हर बोलों के मुह हमने सुनी कहानी थी पूबलणी मरदानी वो तो छासी वाली रानी थी कानपूर के नाना की मूँ बोली बहन छबिली थी लक्ष्मी बाई नाम पिता की वो संतान अकेली थी नाना के संग पढ़ती थी वो नाना के संग खेली थी परची ढाल क्रिपान कटारी उसकी यही सहेली थी वीर शिवा जी की गाथाएं उसको याद जुबानी थी गुंदेले घर बोलों के मूँ हमने सुनी कहानी थी उब लड़ी मरदानी वो तो छासी वाली रानी थी ओ लक्षमी थी या दुरगा थी वो स्वयम भीरता की अवतार देख मराठे खुलकित होते उसकी तलवारों के वार नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना खूब शिकार सैन्य खेरना दुर्ग तोड़ना ये थे उसके प्रियखिलवार महाराष्ट कुल देवी उसकी ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ महाराष्ट कुल देवी उसकी भी आराध भवानी थी बुंदेले हर बोलों के मुँं हमने सुनी कहानी थी उब लड़ी मरतानी वो तो छासी वाली रानी थी हुई भी रिता की वैभव के साथ सगाई जासी में व्याह हुआ रानी बन आई लक्ष्मी बाई जासी में राज महल में बजी बधाई खुशियां छाई जासी में सुभट बुंदेलों की विरुदावली सीवो आई जासी में चित्रा ने अरजुन को पाया ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ चित्रा ने अरजुन को पाया शिव से मिली भवानी थी गुंदेले हर पोलों के मूँ अमने सुनी कहानी थी पूब लड़ी मरदानी बोतो जासी वाली रानी थी उदित हुआ सो भाग्य मुदित महलों में उदियाली चाई किन्तु काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई धीर चलाने वाले करमें उसे चुडियां कब भाई रानी विधवा हुई हाय विदिगो भी नहीं दया आई निसंतान मरे राजाजी ओ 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 निसंतान मरे राजाजी रानी शोक समानी थी गुंदेले हर बोलों के मूँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो नाजी वाली रानी थी बुजा देप जासी का तब डल हो जी मन में भर शाया राज हडप करने का पुसने ये अच्छा अवसर पाया ओरन फोजें भेज दुर्ग पर अपना जंडा फहराया लावारिस का वारिस बन कर ब्रिटिश राज जासी आया अश्र पून राणी ने देखा जासी वुई बिराणी थी उंदेले हर बोलों के मुं हमने सुनी कहानी थी भूब लड़ी मरदानी वो तो जासी वाली रानी थी ओचनी राज धानी देहली की रियालक नव बातों बात पैद पेशवा था बिठूर में हुआ नागपुर पर भी खात उदैपूर तंज और सतारा घरनाटक की कौन बिसात जबके सिंद पंजाब ब्रह्म पर अभी हुआ था बज्र निपात बंगाले मद्रास आज की भी तो वही कहानी थी कुंदेले हर बोलों के मुह हमने सुनी कहानी थी उब लड़ी मरदानी वो तो जासी वाली रानी थी इनकी गाथा छोड़ चले हम जासी के मैदानों में जहां खड़ी है लक्षमी बाई मर्द बनी मरदानों में लेफ्टिनेंट वाकर आ पहुचा आगे बढ़ा जवानों में रानी ने तलवार खीच ली वादवंद असमानों में जखमी होकर वाकर भागा उसे अजब हैरानी थी गुंदेले हर बोलों के मूँ हमने सुनी कहानी थी उबलडी मरदानी वो तो छांसी वाले रानी थी ओ रानी बडी काल पी आई करसो मील निरंतर पार गोडा ठकर किरा भूमि पर गया स्वर्ग तत काल सिधार यमना तट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हार विजई रानी आगे चल दी किया ग्वालियर परवधिकार अंग्रेजों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी रजधानी थी बुंदेले हर बोलों के मूं हमने सुनी कहानी थी उब लड़ी मरदानी वो तो छांसी वाले रानी थी विजई मिली पर अंग्रेजों की फिर सेना घिर आई थी अब के जनरल स्मित सनमुख था उसने मूं की खाई थी काना और मुंदरा सक्यां रानी के संग आई थी युद्ध खेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी पर पीछे हूं रोज आ गया आय घिरी अब रानी थी गुंदेले हर बोलों के मूं हमने सुनी कहानी थी उब लड़ी मरदानी वो तो जासी वाली रानी थी तो भीरानी मार काट कर चलती बनी सैन्य के पार किन्तु सामने नाला आया थाये संकट विशम अपार गोडा अला नाया घोडा था इतने में आ गये सवार रानी एक शत्र बहुतेरे ओने लगे वार परवार घायल होकर गिरी सिंगनी उसे वीर गति पानी थी गुंदेले हर बोलों के मूं हमने सुनी कहानी थी उबलडी मरदानी बोतो रासिवाली रानी थी रानी गई सिधार चिता अब उसकी दिव सवारी थी मिला तेज से तेज तेज की वो सची अधिकारी थी अभी उम्र कुल तेईस की थी मनुझ नहीं अवतारी थी अमको जीवित करने आई बन स्वतंत्र ता नारी थी जिखा गई पत सिखा गई तो ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ दिखा गई पत सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी गुंदेले हर बोलों के मूं हमने सुनी कहानी थी मित्रो कविता के इस गायन को सुनकर आपके मन में भी कुछ लिखने या गाने या गुनगुनाने की भावना अवर्ष्य जगी होगी तो क्योना आप भी कोई छोटी सी और प्यारी सी कविता लिखें और उसे गायें और गुनगुनाएं जासी की रानी अभी आप सुन रहे थे हिंदी साहिते की सुप्रसद्य कवियत्री सुभत्रा कुमारी चौहान की ये कविता संगीत से समारा राकेश पंडितने और गायकलाकार थे विश्व मोहन बडोला और चतुर सेन विशे संयोजन रविंद्र कुमार, ध्वनियंकन बटी लेंगलिंडो और शानु मुक्सीम, निर्मान सहयोग, मयंख थपलियाल, ध्वनिसंपादन, निर्देशन तथा निर्मान, वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT नई दिल्ली झाल